अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आप सभी लोगों को ईद मुबारक। तो भाई आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम लोग कवर करने वाले हैं bagjallacow asimkoley 2024 collections का व्लॉग। तो चलिए विटनेस करते हैं, सभी जानवरों का सिंगल सिंगल निकलवाते हैं और आप लोगों के सामने विटनेस कराते हैं top 10 Haryana beauties vlog of asimkoley bagjallacow 2024 collection. आइए वीडियो शुरू करते हैं। लाइक एंड शेयर इस वीडियो को काइंडली ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ। स्वागतम स्वागतम स्वागतम, asimkoley में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखो जैसे व्लॉग्स आ रहे हैं ना आस्ते आस्ते भाई इंटरेस्ट भी वैसे ही बढ़ते जा रहा है क्योंकि सीज़न करीब है। ये आप लोग जो अभी व्यू देख रहे हैं ये है लास्ट लाइन का, जो कि सबसे ज़्यादा प्रीमियम लाइन है बगजल्ला शोरूम का। माशाल्लाह लास्ट लाइन में जो जानवर इस साल रखे गए सब के सब मिल्की वाइट, दूध की तरह वाइट जानवर सब रखे गए थे और सब आज आप लोगों को शोकेस करेंगे। तो ये जो आप लोग देख रहे हैं ये भी लास्ट लाइन है, बट हाँ एक बैरियर के बाद जो है वो लास्ट लाइन का जो है वो राइट साइड वाला लाइन है। ओके, और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये है फुल फार्म, जो कि आप लोगों को दिखला रहे हैं वाइड एंगल व्यू में। फुल फार्म में माशाल्लाह जानवर पूरे के पूरे भरे हुए हैं और एक अप्रॉक्स आइडिया आप लोग लगा सकते हैं कि जानवर जो है वो फुल मिल्की वाइट है यहीं से देख करके। ओके, तो चलो एक ओवरऑल व्यू तो आप लोगों ने लास्ट लाइन का देख लिया। आइए अब आप लोगों को दिखाते हैं लास्ट लाइन के कुछ बड़े बड़े जानवर। तो फ्रेंड्स माशाल्लाह दिल खुश हो गया देख करके। सबसे पहले तो आप लोग इसका फ्रेम देखो, सबसे पहले आप लोग फ्रेम देखो। हरियाणा में इतना खूबसूरत फ्रेम वाइट के साथ दिल खुश हो जाता है। ये है asimkoley का लास्ट लाइन का सबसे प्रीमियम काउज, जो कि भाई एंड लेवल रिजल्ट्स के साथ जो है वो आप लोगों को शोकेस कर रहे हैं। मतलब बनावट देखो यार, दिल खुश हो जाएगा आप लोगों का। इतना मिल्की वाइट जानवर, वो भी हरियाणा क्वालिटी में, और इस कदर क्वालिटी में कि आंखों से देख करके दिल खुश हो जाए। आज आप लोगों को सब जानवर एक एक करके दिखलाएंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को डिटेल्स दे देता हूँ। देखो ये सब जो जानवर आप लोग देख रहे हैं अभी स्क्रीन में, जैसे कि ये वाला जो अभी मैं आप लोगों को दिखला रहा हूँ, ये सब बहुत बड़े-बड़े जानवर है और सबसे टॉप 5 जानवर जो होता है वो फार्म का, ये आप लोगों के सामने अभी मौजूद है। सबसे ज़्यादा बड़ी हरियाणा गाय, सबसे ज़्यादा मतलब वो लास्ट लाइन का जो सबसे बड़ा होता है ना वो ये है भाई। और आज के दिन ईद का सेकेंड डे, जैसे कि आप सभी लोगों को पता है फार्म का ओपनिंग होता है बगजल्ला शोरूम का, वो आज हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह फ्रेंड्स बहुत अच्छे अच्छे जानवर हम लोगों को देखने को मिले। तो उसी का आज आप लोगों को जानवर निकलवा करके भी व्लॉग देंगे और हाँ जब जानवर खड़े हैं तो उसका भी व्लॉग देंगे। ये सब जो आप लोग देख रहे हैं वाइट हरियाणा ब्यूटीज़, ये सब जानवर लास्ट लाइन के सबसे टॉप जानवर है अनडाउटेडली। और माशाल्लाह जानवर का जो क्वालिटी है वो भाई एंड लेवल जा रहा है। तो क्वालिटी आप लोग देखिए पीछे से, ये वाला मुझे बहुत अच्छा लगा। अब वक्त हो गया आप लोगों के सामने सिंगल सिंगल जानवरों को निकलवा करके शोकेस करने का। तो चलो एक एक करके आप लोगों के सामने निकलवाते हैं। माशाल्लाह सबसे पहले शुरुआत कर रहे हैं मुंडी जानवर से, जो सबसे पहले निकली। सबसे पहले ये मुंडी निकला फ्रेंड्स, ये था लास्ट लाइन से और फुल वाइट मुंडी था। इसका जो लेंथ था बॉडी का वो बहुत अच्छा लगा मुझे। और सभी जो लोग खड़े थे पीछे, जैसे आप लोग देख सकते हैं, सभी लोग माशाल्लाह जो है अपने आँख जो है इसमें लगा करके थे कि भाई मुंडी आखिरकार जो लेंथ है वो मुंडी का इतना अच्छा कैसे है। तो क्वालिटी बहुत अच्छा था माशाल्लाह। जानवर का फ्रंट व्यू जो झालर का पोर्शन है एवरीथिंग अच्छा लगा। हाँ पूठ वगैरह और माशाल्लाह डेवलप होगा, जिस हिसाब से देखा जा रहा है दो से ढाई महीने में आने वाले वक्त में पूठ अच्छा डेवलप होगा, पिछल और भी भरेगा, ठीक है। लेकिन लेंथ जो है इसका जो फ्रेम है वो हमको बहुत अच्छा लगा, स्पेशली विथ जो बॉडी का चौड़ाई होता है, ये देखो जो बॉडी का चौड़ाई होता है ना वो बहुत अच्छा है। और स्किन में तो नो डाउट वाइटनेस बहुत अच्छा इसका लगा मुझे। ओके, तो ये हो गया मुंडी फ्रेंड्स, अच्छे से आप लोग देख लीजिए। हाँ, इसका भी फेस दिखा देता हूँ, बहुत लोग मुंडी में फेस देखने मांगते हैं तो फेस देख लो भाई लोग। तो ये है भाई मुंडी का फेस, अच्छे से आप लोग देख लीजिए। ये था बगजल्ला शोरूम का सबसे अच्छा माशाल्लाह मुंडी, बहुत खूबसूरत लगा, झालर वगैरह अच्छा है, पिछला भी माशाल्लाह और आने वाले वक्त में बनेगा। लेकिन हाँ भाई क्वालिटी ऑफ जानवर बहुत अच्छा लगा, ठीक है। झालर का पोर्शन देखिए सामने से बहुत अच्छा है। देखो क्वालिटी ऐसा है ना कि स्ट्रक्चर इस मुंडी का जो है वो बहुत अच्छा लगा मुझे, नो डाउट। विथ जो है बॉडी का जो वाइटनेस है स्किन में वो बहुत अच्छा मेंटेन हुआ है। ओके, चौड़ाई वगैरह एवरीथिंग बहुत अच्छा है। चलो अब दूसरे नंबर को लेके आते हैं। तो दोस्तों दूसरे नंबर में माशाल्लाह जानवर ये आई, मेरा तो ये दिल खुश हो गया देख करके। और जितने भी लोग खड़े थे ना सबकी निगाहें जो है वो इस जानवर की शक्ल पे और इसकी बॉडी पे चल गई, क्योंकि भाई जो क्वालिटी निकला हरियाणा का वो दिल खुश हो गया। और लास्ट लाइन जो asimkoley का माशाल्लाह रहता है वो आप सभी लोग जानते हैं बहुत नेक्स्ट लेवल रहता है सभी जानवर का क्वालिटी। ये देखो, ये होता है भाई क्वालिटी जानवर का, घोड़ा जैसा जो है स्ट्रक्चर है और जब उछल रही है ना तो भाई अलग एक व्यू मिल रहा है। स्पेशली इसका फेस, इसका जो पीछे का बॉडी आप लोगों को जूम करके दिखला रहे हैं ना, आप लोगों को समझ में आता होगा जानवर का क्वालिटी किस लेवल में माशाल्लाह मेंटेन हुआ है। ये देखो क्वालिटी देखो कितना वाइट है माशाल्लाह स्किन। ओके, तो देखो खूबसूरती जो हरियाणा में हम लोग खोजते हैं ना एकदम एंड खूबसूरती। ये देखो फेस देखो, लग रहा कोई घोड़ा खड़ा है फ्रेंड्स और जो है व्यू दे रहा है सर खड़ा करके। तो ये हम लोगों के सामने माशाल्लाह दूसरे नंबर में जानवर निकली, बहुत खूबसूरत लगा हम लोगों को। और ये क्वालिटी जो है माशाल्लाह आने वाले वक्त में, ठीक है, बहुत अच्छा निकलेगा। दो से ढाई महीने में आप लोगों को और अच्छे जानवर क्वालिटी मिलेगा। लेकिन जो इसका फेस है, जो सामने से ये व्यू दे रही थी ना, दिल खुश हो गया। जितने भी लोग खड़े थे इसका जो क्वालिटी है देख करके बहुत अच्छा लगा। जानवर जितने भी निकले फ्रेंड्स वो ज़्यादा देरी नहीं रहे, तीन से चार मिनट जानवर को रखा गया, उसका व्यू दिखाया गया पब्लिक के सामने और उस जानवर को वापस से कुंडी की तरफ ले जाया गया। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा इसका जो वेट था, इसका जो स्किन क्वालिटी था। ओके, तो दो जानवर दिखला चुके हैं। थर्ड नंबर में माशाल्लाह निकल रही है ये गाय हरियाणा की। जितने भी लोग देख रहे हैं सभी को मैं बता दूं हरियाणा के सभी जानवर निकल रहे हैं। और इसका जो है बॉल में आप लोग ध्यान दीजिएगा सीना का। तो चलो इस जानवर के ऊपर बात करते हैं। ये भाई पूरा फुटबॉल हो रही है। ओके, देखो क्वालिटी देखो कितना अच्छा माशाल्लाह इसका बनावट आया है। देखो जानवर बनी कैसे है वो इंपॉर्टेंट है, और दूसरी नंबर चीज़ क्वालिटी ऑफ स्किन कैसा डेवलप्ड है। सबसे पहली नंबर चीज़ अगर हम लोग बात करें तो जानवर का खूबसूरती तो नो डाउट हरियाणा की हम लोग जानते हैं ये बहुत अच्छी खूबसूरत जानवर होती है। और इसका जो बनावट है पूरा का पूरा हर तरफ से भरी हुई है, मतलब गोल जिसको हम लोग कहते हैं। फेस देखो कितना खूबसूरत है, सभी जानवर का फेस मुझे मतलब बहुत अच्छा लगा।
जितने भी जानवर माशाल्लाह निकले, इसका जो साइज़ है पीछे का, फेस का ब्यूटी है, बहुत अच्छा है। दिल खुश हो गया फ्रेंड्स देख करके। पीछे का जो इसका बॉडी है, ठीक है, बहुत अच्छा है, फुल वाइट माशाल्लाह, स्किन क्वालिटी मेंटेन कर रही है। और हाँ, ज़्यादा देर जानवर जो है वो रही नहीं, थोड़ा थोड़ा देर पाँच मिनट छः मिनट रह रही थी, फिर अंदर चले जा रही थी कुंडी में, और वो सही है क्योंकि उस हिसाब से फुल कलेक्शन हम लोग देख पाते हैं। ये देखो कितना गोल है माशाल्लाह ये, ठीक है, तो बहुत अच्छा लगा ये वाला भी। ये देखो एक और मुंडी भाई, रेड पैटर्न में अगर आप लोगों को मुंडी चाहिए ना तो बहुत अच्छा लगा ये भी वाला देख करके, ठीक है। इसका जो है ना साइज़ देखो सबसे पहले आप लोग माशाल्लाह, इसका जो पीछे का जो साइज़ है वो बहुत अच्छा है। और हाँ देखो ये जो मुंडी है इसका खासियत मैं आप लोगों को बता देता हूँ दिखला करके भी। देखो इसका चौड़ाई जो है, विथ जो बॉडी का चौड़ाई होता है ना वो देखो, ये देखो, यही इसका मेन चीज़ है। देखो जानवर जितने भी निकले ना सबका अपना एक खूबी है, ठीक है, मतलब जिसका फेस अच्छा है, किसी का स्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, किसी का जो है पीछे का साइज़ बहुत अच्छा है, किसी का झालर बहुत अच्छा है, हर चीज़ का अपना अपना एक खूबी है। इसका खूबी है जो चौड़ाई है इसका बॉडी का माशाल्लाह वो बहुत अच्छा है, ठीक है। ये देखो आते हैं आप पाँचवें नंबर जानवर की तरफ। एक एक करके सभी जानवर फेयर में निकल रहे थे और भाई दिल खुश हुए जा रहा था देख करके सभी हरियाणा ब्यूटीज़ को। तो ये जो है पाँचवें नंबर में निकला माशाल्लाह, दिल खुश हो गया इसको भी देख करके, क्योंकि जो छाई में जो हरियाणा का फील होता है ना वो दिल खुश हो जाता है देख करके। ये देखो भाई, आगे छाई पीछे छाई, बीच में फुल वाइट, ओके। तो ये देखो आप लोग क्वालिटी अच्छे से इसको विटनेस कीजिए। इसका जो है ना फेस ब्यूटी तो बहुत अच्छा लगा मुझे सबसे पहले, और दूसरी नंबर चीज़ इसका बनावट, पीछे से इसका जो साइज़ है वो बहुत अच्छा लगा। ये देखो जो फ्रंट व्यू दे रही थी ना भाई, ओए होए दिल खुश हो जा रहा था। और हाँ जितने भी लोग आए हुए थे माशाल्लाह सभी लोग एंजॉय कर रहे थे फेयर में। और चकलूदा जो है वो सभी जानवरों को दिखला रहे थे एक एक करके ला करके, पाँच मिनट छः मिनट रखा जा रहा था जानवर को थोड़े देर, ताकि लोग देख लें, अच्छे से उसको विटनेस कर लें, और फिर जो है उसको कुंडी में वापस से बांध दिया जा रहा था। तो इसका जो है ना फेस ब्यूटी बहुत अच्छा लगा, पीछे से जो इसका साइज़ है वो भी बहुत अच्छा लगा। और हाँ जानवर को ओवरऑल सिमेट्री के हिसाब से अगर देखा जाए तो हाँ लेने लायक बहुत अच्छा जानवर है, आप लोग ज़रूर लेकर ले सकते हैं। इसका जो फ्रंट व्यू जब ये सर खड़ा रख रही थी ना भाई, दिल खुश हो जा रहा था देख करके, इसीलिए थोड़ा नीचे से मैं व्यू लिया ताकि आप लोगों को कोई भी शक शुबा ना रहे जानवरों को देखने में, पहचानने में। तो हाँ अच्छे से आप लोग इसको विटनेस कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना जितने भी जानवर निकल रहे हैं सबसे अच्छा कौन सा लगा आप लोगों को। ओके, तो जैसे ये जानवर हो गई, इसके बाद जो है ये जानवर अंदर चकलूदा इसको ले गए। तो ज़्यादा देर जानवर नहीं रखा जा रहा था, जो कि सही चीज़ है। ओके, एक जानवर को दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट रख कर कोई फ़ायदा है नहीं। ये देखो भाई, इसका नाम तो होना चाहिए हॉर्स। भाई क्या घोड़ा पैटर्न का जानवर है ये देखो, मतलब जिसका स्ट्रक्चर है ना पीछे का और इसका जो फ्रंट व्यू है भाई, दिल भाग गया देख करके। मैं सच बता रहा हूँ, ये लाइनअप का मेरा पर्सनल फेवरेट तो भाई यही है। क्या स्ट्रक्चर है पीछे का, आप लोग देखो, मैं सच बता रहा हूँ, घोड़ा का अगर आप लोग स्ट्रक्चर जानते हैं पीछे का, एकदम सेम टू सेम उसका ऐसा ही लग रहा था भाई, मतलब दिल खुश हो जा रहा था देख करके। इतना मिल्की वाइट जानवर, इतना एक्टिव, मतलब भाई not so biggest but class है भाई अनडाउटेडली। ये जानवर दिल खुश हो गया देख करके, सभी लोग जो है वो तारीफ कर रहे थे इस चीज़ की, बहुत अच्छा लगा देख करके, फुल वाइट माशाल्लाह।
और स्ट्रक्चर वाइज बहुत अच्छा था। तो एक चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा इसका जो फेस ब्यूटी, स्ट्रक्चर, और दूसरा नंबर भाई इतना सब कुछ होने के बाद भी जो है ना स्किन मिल्की वाइट है भाई, समझ रहे हो। और हाँ, फेयर में अगर आप लोग asimkoley लेके आ रहे हैं तो भाई आराम से आएँ, टाइम लेकर के आएँ, कम से कम 3 से 4 घंटा आराम से जानवरों को जो है विटनेस करें। तो क्वालिटी आप लोग इसका देखिए यार, ओए होए भाई, मतलब सीज़न का फील आप लोगों को आ तो ज़रूर रहा होगा। और इसीलिए जो है वो मैं लाइव व्लॉगिंग वहाँ पर नहीं किया, ये सोचा कि घर में आकर के सिंगल सिंगल जानवरों को एक्सप्लेन करूँगा अच्छे से ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो वापस से ये जानवर हो गई, चकलूदा जो है इसको वापस से ले गए। ये जानवर ज़्यादा देरी नहीं थी क्योंकि बहुत एक्टिव थी ये, वहाँ पर बंधे बंधे ही जो है वो उछल रही थी। तो ये जो है वापस अपने कुंडी की तरफ चल गई। अब आ रहा है फ्रेंड सातवां नंबर, आगे छाई पीछे छाई, बीच में जो है वो वाइट पैटर्न बहुत ज़बरदस्त है। बॉल देखिए, मतलब भाई क्वालिटी जो था स्किन का, मैं ब-, पर्सनली बता रहा हूँ, छू करके जानवरों को देखा था, बहुत सॉफ्ट, मतलब end level skin quality. Structure जो है सभी जानवरों का हाइट वाइज बहुत अच्छा रखा गया है, सभी जानवरों का हाइट को मेंटेन किया गया, मतलब सब जानवर हाइट वाले हैं। और क्वालिटी ऑफ स्किन अनडाउट-, अनडाउटेडली आप बिना शक शुबा के जो है जानवरों को ले सकते हैं स्किन क्वालिटी वाइज की अगर हम लोग बात करें। और तीसरी नंबर चीज़ जानवर का वेट, जिसके बारे में मैं अभी बात कर रहा हूँ। देखिए अभी जो है वो 2 से 2.5 महीना है, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो जानवर में अभी और वेट आएगा, ओके। और जानवर में वेट आने के बाद जानवर और जो है वो बड़ा लगेगा। तो, तो क्वालिटी इस फार्म में मेंटेन हुआ है, ये आप लोग इंश्योर कर सकते हैं। और सच बता रहा हूँ फ्रेंड्स, ईद के सेकेंड दिन जो ओपनिंग होता है वो उसमें भाई शांति रहता है, सभी लोग आते हैं, आराम से जानवर शोकेस होता है और भाई दिल खोल करके जानवर जो है वो, आ, लोग देख पाते हैं, शौक कर पाते हैं। तो वही चीज़ है, इसका स्ट्रक्चर देखिए यार, मतलब हर जानवर बहुत अच्छा है। और मैं सच बता रहा हूँ, किंग ऑफ बगजल्ला फ्रेंड्स क्यों बोला जाता है, उसका रीज़न यही है कि क्वालिटी जानवर जो है वो दिया जाता है क्लास वाले, बहुत बड़े-बड़े हाथी जानवर नहीं, क्लास वाले जानवर। लेकिन हाँ, हाथी लेवल जानवर की अगर हम लोग बोले भाई 4 से 5 है, लेकिन वो भाई क्लास वाले हैं, तो भाई क्वालिटी मैटर करता है। अब आ रहा है फ्रेंड्स 8वां नंबर, देखिए इसका भी आप लोग क्वालिटी विटनेस कीजिए। इसको ज़्यादा देरी नहीं रखा गया, 1 से 2 मिनट, और इसके बाद जो है वो चकलूदा इसको लेके चल गए। और हाँ सही किए, क्योंकि ज़्यादा देरी जानवर को रखना ठीक नहीं था, क्योंकि सभी जानवर शोकेस करवाने थे। तो इसका आप लोग एक झलक देख लीजिए, फिर इसको भी हम लोग अंदर ले जाएंगे और ले करके आएंगे 9वां नंबर जानवर। जल्द से जल्द इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए, विटनेस कर लीजिए, ओके। अब निकल रहा है फ्रेंड्स 9वां नंबर जानवर। इस वीडियो में हम लोग टोटल 10 जानवर कवर करेंगे। तो अभी निकल चुकी है 9वां नंबर हरियाणा ब्यूटी। इसका जो स्किन था ना बीच का, मतलब भाई हाथ से छू करके देखा हूँ, मक्खन का तरह जो है वो सॉफ्ट है, अनडाउटेडली बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी था। और अच्छे से इसको देखिए, इसका जूठी वगैरह, इसका जो साइज़ है, एवरीथिंग बहुत अच्छा लगा। अभी जो वेट है ना अभी वो बहुत अभी और बढ़ेगा, 2 से 2.5 महीना है। स्किन क्वालिटी, खूबसूरती, मतलब भाई क्लास जिसको हम लोग बोलते हैं, नो डाउट भाई क्लास जो था ना हर जानवर का था अपने आप में, मैं सच बता रहा हूँ, हर कैटेगरी लेके आओ क्लास था सब में।
तो बहुत लोग ये बोलते हैं कि बगजल्ला का किंग है asimkoley, अनडाउटेडली है भाई, क्योंकि क्लास देता है, ये जो फ्रेम देता है ना वो बहुत ज़बरदस्त रहता है। तो चलो इसको भी हो गया, नौवां नंबर जानवर था ये वाला माशाल्लाह। और इसका भी आप लोग को उम्मीद है अच्छे से इसको आप लोग देख लिए होंगे। अगर आप लोगों को और अच्छे से देखना है तो आप लोग वीडियो रिमाइंड करके भी जो है वो जानवर को विटनेस कर सकते हैं। तो हाँ चलो अब इस वीडियो का लेके आते हैं दसवां नंबर जानवर, जो कि होगा लास्ट नंबर इस वीडियो का। ये देखो भाई दसवां नंबर माशाल्लाह जानवर ये निकल चुका है। खूबसूरती आँखों की, फेस की, मतलब सब जानवर में बहुत अच्छा है। और ये वाला जो जानवर निकला, ये वाला जो है वो हाइट शॉट में बहुत अच्छा बना हुआ जानवर था। तो हाँ भाई जो रियल है वही चीज़ बताना चाहिए। और खूबसूरती सामने की बहुत अच्छी थी और बनावट में माशाल्लाह जानवर बहुत अच्छा था। स्किन क्वालिटी हर जानवर का जैसे इंप्रूव था, इसका भी इंप्रूव था। तो हाँ भाई अच्छे से इसको देख लो, छोटा फेस था, पूठ वगैरह बहुत अच्छा, लेकिन जो भीड़ था, जो क्राउड था वो बहुत ज़्यादा था फ्रेंड्स। आज के दिन ईद का सेकेंड डे बहुत ज़्यादा क्राउड था, सब लोग विटनेस कर रहे थे खड़े होकर के, मतलब सबका जो है वो ईद जो है वसूल हो गया था, मतलब सब इंजॉय कर रहे थे। तो हाँ चलो दसवां नंबर जानवर यहाँ पर कंप्लीट होता है। चकलूदा इसको अंदर लेके जा रहे हैं और अब हम लोग लेके आएंगे पार्ट टू में दसवें नंबर जानवर के बाद ग्यारहवें नंबर से, जो कि होंगे सभी बड़े-बड़े जानवर। तो उसके लिए आप लोग ज़रूर वेट करना, मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए अलविदा।